नमस्कार and welcome you to StudyIQ। मैं हूं PRASHANTDHAWAN। नाउ जब हम बात करते हैं इंटरनेशनल रिलेशंस की, तो जो मेजर मीटिंग्स होती है, PM Modi is meeting with Putin या विद बाइडन या फिर शी जिनपिंग, इसको मीडिया अटेंशन बहुत ज़्यादा मिलती है। मगर हाल ही में जब Vietnam के प्राइम मिनिस्टर इंडिया में आए थे तो पूरी वर्ल्ड मीडिया ने इसको नोटिस किया है। इंडियन मीडिया में इतनी अटेंशन इस मीटिंग को मिली नहीं है, मगर मैं आपको बता दूं वर्ल्ड मीडिया ने हर जगह ऐसे आर्टिकल्स पोस्ट किए हैं कि इंडिया ने एक मेगा 300 मिलियन डॉलर का लोन ऑफर किया है Vietnam को मैरिटाइम सिक्योरिटी के लिए। याद रखिएगा, Vietnam एक ऐसा देश है जो भारत की ही तरह चाइना का अटैक फेस कर चुका है, चाइना के अटैक को वापस जवाब दे चुका है और आज भी Vietnam का एक बहुत ही बड़ा मैरिटाइम बॉर्डर डिस्प्यूट है चाइना के साथ। और Vietnam के प्रधानमंत्री जब भारत में आए तो इन्होंने कैटेगोरिकली ये कहा है कि हम हमेशा सपोर्ट करेंगे India initiative for peace in the region. Now इस टॉपिक को थोड़ा सा आगे डिस्कस करने से पहले ना मुझे एक बात बोलनी पड़ेगी। Vietnam को मैं काफ़ी बार जब देखता हूं तो मुझे दिखता है इंडिया का एक बहुत ही ज़्यादा फ्रेंडली कंट्री और साथ ही साथ मुझे एक राइवल भी दिखता है। जी हाँ, फ्रेंडली कंट्री और साथ ही साथ एक प्रतिद्वंदी भी। रीज़न इसका बहुत इंटरेस्टिंग है। डोनाल्ड ट्रंप के जो चार साल थे as president of United States 2016 से लेकर 2020 तक, उस दौरान ट्रंप ने एक काम ये किया कि एक ट्रेड वॉर स्टार्ट कर दी चाइना के अगेंस्ट और अमेरिकन कंपनीज को ये बता दिया मैन्युफैक्चरिंग चाइना के बाहर शिफ्ट कर लो। और तब से हम देख रहे हैं बहुत सारी कंपनीज हैं जिन्होंने चाइना के बाहर अपनी मैन्युफैक्चरिंग शिफ्ट कर दी। बट क्वेश्चन यही था कि चाइना के बाहर अगर मैन्युफैक्चरिंग जाएगी तो बेनिफिट किसको मिलेगा? इनिशियली सबने सोचा India, India is the answer to China, huge population, cheap labour, बिल्कुल यहीं पे आएंगी सारी फैक्ट्रीज। बट इंटरेस्टिंगली चाइना से कंपीट करना दूर की बात है, इंडिया आज के समय कंपीट कर रहा है Vietnam से, क्योंकि बहुत सारी जो फैक्ट्रीज, जो इंडस्ट्रीज चाइना से निकल के आ सकती थी इंडिया में, वो एक्चुअली जा रही है Vietnam में। और इसके पीछे रीजन है, Vietnam पहली बात तो एक डेमोक्रेटिक कंट्री नहीं है, ये एक वन पार्टी कंट्री है लाइक चाइना। जी हाँ, जिस तरीके से चाइना में सिंगल पार्टी का राज है, वो लोग एक पॉलिसी बनाते हैं और उस पॉलिसी से चाहे लोग नाराज हों, खुश हो, डज not matter, वो पॉलिसी इंप्लीमेंट होती है। और निवेशकों को ये बात काफ़ी अच्छी लगती है कि यहाँ पर स्टेबिलिटी है, सर्टेनिटी है। इंडिया में आप जानते हैं, देखिए हमारे यहाँ डेमोक्रेसी है तो लोगों के पास अधिकार है सरकारी नीतियों का विरोध करने का, स्टेट्स के पास काफ़ी बार अधिकार होता है गवर्नमेंट प्रोजेक्ट्स पे अपनी पॉलिसी चेंज करने का। फॉर एग्जाम्पल अगर हम देखें बुलेट ट्रेन प्रोजेक्ट को, तो महाराष्ट्र गवर्नमेंट जब बीच में चेंज हुई थी तब उस वजह से बुलेट ट्रेन प्रोजेक्ट भी काफ़ी डिले हो गया था। ये सब प्रॉब्लम्स आपको Vietnam में नहीं दिखेगी, सिंगल पार्टी स्टेट है, जल्दी जल्दी सारी पॉलिसीज लागू होती है। और इस वजह से ना आप देखोगे मोबाइल फोन एक्सपोर्ट्स के मामले में कि अपने देश में मोबाइल फोन मैन्युफैक्चर करके कौन सा देश कितना एक्सपोर्ट करता है, उस मामले में Vietnam भारत से कोसों आगे है। नंबर वन पे आज भी चाइना है। चाइना के जो मोबाइल फ़ोन एक्सपोर्ट्स हैं ये आज भी 130 बिलियन डॉलर है। हालांकि थोड़ा सा इसमें मैं ये कहूँगा पिछले फाइनेंशियल ईयर में एक डिप आया है, 136 बिलियन डॉलर से 132 बिलियन डॉलर पहुंच गए, मगर ये कोई ऐसा बड़ा डिप नहीं है जिससे आप कहें कि पूरी गेम चेंज हो चुकी है। Vietnam के भी जो मोबाइल फ़ोन एक्सपोर्ट्स है इसमें डिप आया है, हालांकि परसेंटेज के हिसाब से काफ़ी बड़ा डिप है। Vietnam पहले मोबाइल फ़ोन एक्सपोर्ट करता था ऑलमोस्ट 32 बिलियन डॉलर के, अब ये एक्सपोर्ट करते हैं रफली 26 बिलियन डॉलर के। इंडिया की अगर मैं बात करूं तो हम लोग आज भी 15 बिलियन डॉलर पे हैं। Vietnam आज भी हमसे 11 बिलियन डॉलर आगे है। हालांकि मैं ये कहूंगा धीरे धीरे हमने पिछले कुछ सालों में ये देखा है कि जैसे जैसे मोबाइल फ़ोन मैन्युफैक्चरिंग इंडिया में बढ़ रही है, हमारे एक्सपोर्ट्स बढ़ रहे हैं और चाइना Vietnam के एक्सपोर्ट्स धीरे धीरे कम हो रहे हैं, बट अभी भी इंडिया को कैचअप करने में कई साल लग जाएंगे। और फिर अगर हम बात करें इंफ्रास्ट्रक्चर की, तो आप Vietnam के कई शहर देख लीजिए, Vietnam की कैपिटल देख लीजिए हनोई, आपको दिल्ली से बहुत बेहतर मिलेगी। वहाँ पर एयर क्वालिटी काफ़ी बेहतर मिलेगी। सिंस Vietnam की आबादी 10-11 करोड़ के आसपास है, जी हाँ काफ़ी बड़ी आबादी है Vietnam की, तो इनकी सरकार को काफ़ी आसान भी रहता है अपने देश की आबादी को स्किल करना। और जैसे मैंने आपको बताया सिंस वन पार्टी गवर्नमेंट है तो ये लोग अपनी पॉलिसी भी प्रॉपरली इंप्लीमेंट कर पाते हैं। इसलिए आपने देखा होगा ऐसे आर्टिकल्स बहुत पब्लिश हुए हैं कि India wants to become top manufacturing alternative to China, मगर पहले हमें Vietnam को हराना होगा। और इसलिए मैं यहाँ पर कह रहा हूँ, जब Vietnam के प्राइम मिनिस्टर हाल ही में भारत में आए, यहाँ पे आप देख पाओगे बहुत अच्छी फोटो है वियतनामीज pm pham minh chinh की। ये जब भारत में आए तो माइंड में यही बात आई कि ये हमारे राइवल भी हैं, but at the same time Vietnam के रिलेशंस चाइना के साथ ठीक नहीं है। साउथ चाइना सी के इशू को लेकर हाल ही में हमने ये देखा कि Vietnam और फिलीपींस ने साउथ चाइना सी में एक युद्ध अभ्यास भी किया है चाइना को चुनौती देने के लिए। इस फैक्टर की वजह से Vietnam भारत के साथ खड़ा है एक्सपेंशनिज्म के अगेंस्ट, विस्तारवाद के अगेंस्ट। नहीं तो वैसे अगर मैं बात करूं, अगर मान लो चाइना फैक्टर ना होता, चाइना बिल्कुल पीसफुल कंट्री होता, जो चाइना अग्रेशन शो कर रहा है आसपास के देशों को अगर चाइना ना शो करता तो शायद Vietnam इंडिया के रिलेशंस उतने स्ट्रांग ना होते। और अब यहाँ पे आप समझ गए होंगे कि भारत ने ये 300 मिलियन डॉलर का लोन क्यों ऑफर किया है Vietnam को। ना मुझे यहाँ पर एक बात ऐड करनी पड़ेगी, ये लोन एक्चुअली एक लाइन ऑफ क्रेडिट है। भारत ये कह रहा है कि कुछ डिफेंस आइटम अगर आपको चाहिए, कुछ आपको वॉरशिप चाहिए, एयर डिफेंस सिस्टम चाहिए, ब्रह्मोस चाहिए, तो ये 300 मिलियन डॉलर के लोन का उपयोग करिए, 300 मिलियन डॉलर की चीजें हमसे परचेज कर लीजिए, पेमेंट किश्तों में कर देना at a very very low interest rate. और मुझे काफ़ी खुशी है कि इंडिया ये 300 मिलियन डॉलर का जो लाइन ऑफ क्रेडिट है ये ऑफर कर रहा है, क्योंकि इंडिया Vietnam के बीच में इससे पहले एक कॉमेडी हो रखी है। कॉमेडी मैं आपको समझाता हूं क्या है।
आज से कई साल पहले 2014-15 के आसपास इंडिया ने एक 100 मिलियन डॉलर का लाइन ऑफ क्रेडिट ऑफर किया था Vietnam को। नाउ Vietnam ने वो अमाउंट देखा 100 मिलियन डॉलर, 100 मिलियन डॉलर का हम आपसे क्या ले। Vietnam की उस वक्त भी डिमांड थी कि ये लोन ऑफर बढ़ाओ, इसे इंक्रीज करो। और Vietnam ने तब तक, मैं आपको बता दूं, 100 मिलियन डॉलर का जो ये लाइन ऑफ क्रेडिट है इसको यूज ही नहीं किया, ये ऐसा का ऐसा पड़ा रहा। और अब फाइनली हमने देखा है 2024 में इंडिया ने ये अमाउंट बढ़ाया है और I am sure, I am 100% sure आप देखोगे इन द फ्यूचर Vietnam एक बड़ी डिफेंस परचेज करने वाला है फ्रॉम इंडिया। और उस सब के अलावा इंडिया और Vietnam ने एक नया टारगेट रखा है कि आने वाले कुछ सालों में दोनों कंट्रीज का ट्रेड 20 बिलियन डॉलर्स तक लेके जाएंगे। अभी के लिए दोनों कंट्रीज का ट्रेड 15 बिलियन डॉलर्स है कंपैरेटिवली। और साथ ही साथ Vietnam के पीएम ने यह भी कहा है कि दोनों कंट्रीज हो सकता है कि भविष्य में एक फ्री ट्रेड एग्रीमेंट भी साइन करें। तो दोनों कंट्रीज के रिलेशंस मैं कहूंगा लगातार स्ट्रांग होते जा रहे हैं। होना चाहिए दोनों कंट्रीज को राइवल, मगर चाइना फैक्टर दोनों कंट्रीज को करीब ला रहा है। और इन द फ्यूचर आप देखोगे कोई बड़ी बात नहीं है, इंडिया और Vietnam डिफेंस को लेकर आपस में बहुत ज़्यादा कोऑपरेशन करेंगे। और फाइनली यहाँ पे मैं आपसे पूछूंगा एक क्वेश्चन। क्वेश्चन ये है कि हाल ही में भारत ने अपने नागरिकों को ये कहा है कि इस मिडल ईस्टर्न कंट्री से बाहर निकल जाओ। ये है यहाँ पे आपकी ऑप्शन, आपको बताना है कि किस कंट्री की यहाँ पे हम बात कर रहे हैं। Option A Jordan, option B Lebanon, option C Kuwait या फिर option D Qatar. Comment section में करिए उत्तर। जो लोग सही आंसर देंगे उनकी कमेंट को मैं हार्ट दे दूंगा ताकि बाकी लोग समझ पाएं कि सही उत्तर क्या है। और फाइनली आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट मैसेज, StudyIQ का Pratigya batch, the most enrolled batch in StudyIQ's history. बहुत सारे बच्चों ने from all over India StudyIQ के प्रतिज्ञा इवनिंग बैच में एनरोल किया है। और मैं आपको फाइनली ये बता दूं कि अब ये एनरोलमेंट समाप्त होने वाली है 3 अगस्त, ये डेट याद रखिएगा, 3 अगस्त के बाद प्रतिज्ञा इवनिंग बैच, इसमें एनरोलमेंट समाप्त हो जाएगी। ये एक न्यू फ्रेश बैच है जिसके जरिए आप यूपीएससी एग्जाम की प्रिपरेशन कर सकते हैं फ्रॉम द स्क्रैच. तो कमेंट सेक्शन में जाइए, यहाँ पे आपको मिलेगा ये लिंक, इस लिंक पर करिए क्लिक और यहाँ पे आप परचेज कर सकते हैं StudyIQ का इवनिंग प्रतिज्ञा बैच। याद रखिएगा 3 अगस्त के बाद इस बैच में एनरोलमेंट बंद हो जाएगी। यूनिक बैच है, इवनिंग में सारी क्लासेस आपकी यहाँ पे होगी, मॉर्निंग की जगह इवनिंग में, और एक बहुत ही रीजनेबल प्राइस में। देखो ये जो प्राइस यहाँ पर लिखा है, never pay this price, use करिए कोड PD10 और आप एक डिस्काउंटेड रेट पर ये कोर्स कर सकते हैं परचेज। आपको 28,500 रुपीज़ पे करने होंगे फॉर 30 मंथ्स कोर्स। 30 महीने तक आपके पास टाइम होगा, आप आराम से प्रिपेयर करके खुद को रेडी करके एक जेन्युइन अटेम्प्ट दे सकते हैं यूपीएससी एग्जाम का, क्योंकि इस कोर्स में आपको मिलती है live classes, one to one mentorship, answer writing program, prelims test series. और StudyIQ ओपनली ये भी कहता है आप प्रीलिम्स क्लियर करिए, जो भी आपने पैसा भी भरा है ना ये ये हम आपको रिफंड कर देंगे और साथ ही साथ इसी परचेज में मतलब पैसा तो आपको वापस मिल गया, साथ ही साथ अब StudyIQ मेंस और इंटरव्यू की भी जो आपकी तैयारी है वो करवाएगा। आपको ऑप्शन दी जाएगी कि या तो आप अगर अपने घर से ही तैयारी करना चाहते हैं वो भी आप कर सकते हैं, अगर आप चाहें, आपका मन कर रहा है तो StudyIQ की टीम के साथ मिलकर इन दिल्ली आप प्रिपरेशन कर सकते हैं मेंस और इंटरव्यू की। ऑप्शन विल बी योर्स। तो 3 अगस्त लास्ट डेट है, make sure to remember this. और इसी नोट के साथ यह वीडियो का अंत। Thank you for listening and as I always say, may the gods watch over you.